नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Masale Ka Swad में। तो आज मैं आप सबके लिए लेकर के आई हूँ चटनी की बहुत ही शानदार रेसिपी, जिसे आप कभी भी खा सकते हैं। पूरी, पराठे, चावल, दाल, खिचड़ी, पुलाव, किसी के साथ भी खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। स्वाद को चार गुना बढ़ा देती है ये चटनी। इसके स्वाद का तो कोई जवाब ही नहीं है। आप इसे सफ़र में भी लेकर जा सकते हैं। ये लंबे समय तक चलने वाली चटनी की रेसिपी है। तो चलिए फिर इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है सबसे पहले सूखी वाली लाल मिर्च, वज़न में लगभग 30 ग्राम होंगे ये। इसे हमने सूखे कपड़ों से पोंछ लिया है ताकि इनमें जो भी ऊपर धूल मिट्टी लगे रहते हैं वो साफ़ हो जाए। अब हम क्या करेंगे कि मिर्च को हम बीज से तोड़ लेंगे और उसके बीज निकाल देंगे। इससे क्या होगा कि जो तीखापन है वो बहुत ही कम हो जाएगा। आप अगर ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो आप बीज समेत भी इसे बना सकते हैं। तो सारे मिर्च को इसी तरीके से बीज से तोड़ करके हम जितना बीज आराम से निकल जाता है निकाल लेंगे। तो यहाँ पर सारे मिर्चों से हमने बीज अलग कर लिया है। तो चलिए अब इन्हें हल्का सा भून लेते हैं। अगर आपके यहाँ धूप आते हैं तो आप इन्हें धूप में भी सुखा सकते हैं। हमें बस इसका नमी ख़त्म होने तक भूनना है। इसे भुनने में हमें दो मिनट का समय लगा है। आप देख सकते हैं मिर्ची को जलाना नहीं है, कलर आप देख सकते हैं बस वही है, नमी ख़त्म हो गई है। तो अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो मैंने मिर्ची को एक प्लेट में निकाल लिया है ठंडा होने के लिए और वही पैन को फिर से गर्म होने के लिए रख देंगे और उसमें डालेंगे सरसों का तेल। कोई भी अचार हो या लंबे समय तक चलने वाली चटनी हो तो उसे सरसों के तेल में बनाएं तो ज़्यादा अच्छी लगती है और ज़्यादा लंबे समय तक चलती भी है। तो इधर जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम उसमें डाल देंगे छिला हुआ लहसुन। तीन गड्ढी लहसुन को हमने छील के ले लिया है, वज़न में लगभग 100 ग्राम होगा। फ्लेम को हमें लो मीडियम ही रखना है और इसमें कोई गोल्डन कलर आने तक हमें नहीं भूनना है। बस जो लहसुन की ऊपर की स्किन है वो हल्की सी कुड़ने लगेगी, उतना ही हमें इसको भूनना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लहसुन की स्किन हल्की सी कुड़ गई है। तो अब हम डालेंगे उसमें एक चम्मच साबुत धनिया और एक चम्मच साबुत जीरा और इन्हें भी हम कुछ 30 सेकेंड के आसपास भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लहसुन और भी अच्छे से श्रिंक हो गया है। तो अब इस स्टेज पर हम डाल देंगे इसमें लाल मिर्च। लाल मिर्च को भी हमें बहुत ज़्यादा भुनना नहीं है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस इसे अच्छे से मिलाएंगे 20-30 सेकेंड तक।
देखिए ये हो गया है। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूंगी और इसे अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसमें कुछ और चीज़ें मिलाएंगे। तो यहाँ पर मैं मिला रही हूँ इसमें एक चम्मच आमचूर पाउडर। अगर आप ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो ये आमचूर की जो क्वांटिटी है थोड़ी बढ़ा सकते हैं। और उसी चम्मच से मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया है। मिला लेंगे अच्छे से। और यहाँ पर अब मैं इसे जार में डाल रही हूँ पीसने के लिए। इसमें हमें पानी नहीं डालना है और ना ही जार में किसी तरह की नमी होनी चाहिए। जार को पहले अच्छे से सुखा ले, तभी उसमें इस चटनी को पीसें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने चटनी पीस करके तैयार कर लिया है। दरदरा पीसना है। जीरा, धनिया, मिर्ची, लहसुन का जो फ्लेवर है ना, बहुत ही ज़्यादा चटपटी लगती है। आमचूर पाउडर भी डाला हुआ है और नमक भी। तो ये किसी भी खाने के स्वाद को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देती है। और इसकी ख़ास बात तो ये है कि आप इसे पूरे एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, हम इसे एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। अब लहसुन मिर्ची की चटनी भी स्टोर करके रखा जा सकता है अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो। पर आपको इसे फ्रिज में नहीं रखना है या फिर गीले चम्मच या फिर गीले किसी भी बर्तन का यूज़ नहीं करना है। आप इसे अचार की तरह किसी कंटेनर में भर करके रख दें और पूरे एक महीने तक खा सकते हैं। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर खूब कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बगल में घंटी है उसको भी बजा दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you.